हेलो दोस्तों, आपका Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण महात्मा गांधी जी के बारे में कुछ question लाए हैं जो previous year में बार-बार पूछे गए हैं। ये agragami ane wale papers जैसे NTPC, NTPC, railway, SSC, UP triple S C, UP triple S C इत्यादि exam के लिए बहुत ज़्यादा useful होंगे। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न, महात्मा गांधी जी ने सत्याग्रह क्रियाविधि सबसे पहले कहाँ से प्रयुक्त की थी? तो आपका राइट आंसर होगा बी। महात्मा गांधी जी की जो सत्याग्रह है वो तीन इम्पोर्टेंट हैं, जैसे चंपारण सत्याग्रह, खेड़ा सत्याग्रह, अहमदाबाद मिल सत्याग्रह। इन सब क्वेश्चनों को आप याद रखें। चलते हैं अगले प्रश्न पे। प्रश्न दो, अंग्रेज पुलिस अफसर कैप्टन सैंडर्स को किसने गोली मारी थी? तो इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा भगत सिंह। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, जय हिंद का नारा किसने दिया? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सुभाष चंद्र बोस। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। दोस्तों जिस प्रश्न का आंसर पता हो उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और जिस क्वेश्चन पे यदि डाउट हो तो उसे भी क्वेश्चन बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में मुस्लिम लीग ने एक प्रथम राष्ट्र का संकल्प प्रस्तावित किया था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों डी, अर्थात 1940। अगले प्रश्न पर चलते हैं। 1947 के बाद निम्नलिखित में से किस राज्य को भारत संघ में सैनिक कार्रवाई द्वारा बलपूर्वक मिलाया गया? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ए, अर्थात हैदराबाद। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। इस जितने भी question आज हम लाए हैं आपके लिए वो बहुत ज़्यादा आपके लिए useful होने वाले हैं दोस्तों। इन सब प्रश्नों को आप याद कर लीजिए। किसने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों और कमेंट बॉक्स में लिखिए। इसका राइट आंसर होगा ए, सुभाष चंद्र बोस। अगले प्रश्न पर चलते हैं। देशबंधु की उपाधि संबंधित है।
इसका राइट आंसर होगा बी, अर्थात चितरंजन दास। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न आठ, कांग्रेस का उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन किस जिसमें पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित किया था, कहाँ पर हुआ था? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सी, लाहौर। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया था? तो ऑप्शन आपके सामने है उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ इकतालीस, उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ बयालीस। इसका राइट आंसर होगा डी, उन्नीस सौ बयालीस। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा दिया, तो ये नारा कब दिया गया था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों डी, अर्थात उन्नीस सौ पैंतालीस में। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, असहयोग आंदोलन को निलंबित किया गया। असहयोग आंदोलन क्यों निलंबित किया गया, जो महात्मा गांधी जी के द्वारा शुरुआत की गई थी? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा डी। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। प्रश्न बारह, वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस में जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पर हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ए, कहाँ पे, अर्थात अमृतसर। अमृतसर में जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। नमक सत्याग्रह किस ईस्वी में प्रारंभ हुआ था? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा ए, उन्नीस सौ तीस में। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस कृति के कारण भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को 23 मार्च 1931 को फांसी दी गई थी? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों आंसर ए, 1928 में लाहौर में सैंडर्स की हत्या के कारण भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी दी गई थी। दोस्तों जिस क्वेश्चन का आंसर पता हो उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और जिस भी क्वेश्चन पे यदि डाउट होता है उसको भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और इस वीडियो, यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगती है, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत बिना मुकदमा और दोष सिद्धि के ही विधि न्यायालय ने किसी भी व्यक्ति को कैद करने का प्राधिकार सरकार को दिया था? तो वो इस, इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों।
इसका राइट आंसर होगा ए, 1919 का रोलेट एक्ट अधिनियम था। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न सोलह, गांधी इरविन समझौता किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बी, सविनय अवज्ञा आंदोलन। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। स्वतंत्र भारत के प्रथम महाराज जयपाल कौन थे? अर्थात स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो इसका राइट आंसर होगा ए, माउंटबेटन। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। किस अधिनियम में पहली बार भारत के लिए संघीय संरचना प्रस्तुत की गई थी? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों आंसर सी, 1935 का अधिनियम। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। काकोरी ट्रेन डकैती कांड के नायक कौन थे? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों, जो चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। पहला ऑप्शन है राम प्रसाद बिस्मिल, भगत सिंह, बटुकेश्वर दत्त, बरकतुल्ला। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ए, राम प्रसाद बिस्मिल। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। 1919 के अधिनियम में देव शासन धारणा को जिस व्यक्ति ने परिचित कराया वह कौन था? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों डी, चेम्सफोर्ड। अगले प्रश्न पर चलते हैं। ये जितने भी क्वेश्चन हैं आपके आने वाले agragami आने वाले exam के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं। तो प्रश्न 20 है, 20 सितंबर 1932 को यरवदा जेल में महात्मा गांधी ने आमरण अनशन किसके विरोध में किया था? इसका राइट आंसर होगा सी, रामसे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचायत के विरुद्ध। अगला प्रश्न, प्रश्न 22 है, किस आंदोलन में महात्मा गांधी ने भूख हड़ताल को एक हथियार के रूप में पहली बार प्रयोग किया? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सी, अहमदाबाद मिल मजदूर। अगले प्रश्न में चलते हैं हम। जालियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश दिया था, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों C, R E H Dyer. अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न 24, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा?
ये चार ऑप्शन है, वल्लभ भाई पटेल, सी राजगोपालाचारी, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू। तो इसमें चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन करेक्ट है, उस ऑप्शन को कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सी सुभाष चंद्र बोस। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, क्रिप्स मिशन के असफल होने का सबसे महत्वपूर्ण कारण कौन सा था? इसका राइट आंसर होगा डी। अगला प्रश्न, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष कौन रहे? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ए अबुल कलाम आज़ाद। अगले प्रश्न में पढ़ते हैं दोस्तों, जितने भी प्रश्न हैं ये agragami ane wale papers के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इन सब प्रश्नों को आप एक बार, दो बार नहीं तीन बार वीडियो देख के याद कर लें, क्योंकि ये previous year me puche gye प्रश्न हैं। जब 15 अगस्त 1947 को भारत ने पहली बार पहली आज़ादी का जश्न मनाया तब महात्मा गांधी कहाँ थे? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों डी कोलकाता। अगले प्रश्न पर चलते हैं। भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ था? इसका राइट आंसर होगा ए माउंटबेटन योजना। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। महात्मा गांधी की हत्या कब हुई थी? ये चार ऑप्शन हैं, इसका करेक्ट आंसर बताइए। इसका राइट आंसर होगा बी 30 जनवरी 1948। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। कौन सा भारतीय स्वतंत्र भारत का पहला जनरल गवर्नर था? इसका राइट आंसर होगा सी सी राजगोपालाचारी। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। कायदे आजम किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन, मोहम्मद अली जिन्ना, भगत सिंह, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू। इसका राइट आंसर बताइए। इसका राइट आंसर ये होगा मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम कहा जाता है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे? इसका राइट आंसर होगा बी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय कौन थे? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों डी लॉर्ड चेम्सफोर्ड। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं।
भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान चर्चित पुस्तक इंडिया फॉर इंडियंस के लेखक थे। इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा सी चितरंजन दास। अगले प्रश्न पढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है दोस्तों? अगला प्रश्न है, माइकल ओडायर की हत्या किसने की थी? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सी, उधम सिंह। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। साइमन कमीशन का भारत आगमन किस वर्ष में हुआ? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, आप बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बी, उन्नीस सौ अट्ठाईस। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। ये सब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये जितने भी क्वेश्चन है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जो agragami परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाले हैं। तो इसका राइट आंसर होगा डी, गोपाल कृष्ण गोखले। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा के रचनाकार कौन है? जो ऑप्शन दिए हैं रविन्द्रनाथ टैगोर, इकबाल, रहमत अली, भगत सिंह। इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा बी, इकबाल। इकबाल ने सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा लिखा था। अगले प्रश्न पर चलते हैं। दीन बंधु के नाम से कौन विख्यात है? दीन बंधु के नाम से किसे जाना जाता है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो इससे डी ऑप्शन इसका डी करेक्ट होगा, सी एफ एंड्रयूज को। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं। माय एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ के रचनाकार हैं। इसका आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा ए, महात्मा गांधी। यानी महात्मा गांधी ने माय एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ लिखे थे। अगले प्रश्न में पढ़ते हैं। दांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तय करके नमक कानून का विरोध किया था? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बी, तीन सौ पचासी किलोमीटर। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है फोर्टी टू, गांधी जी ने किस कानून को काला कानून कहा था? इसके बारे में बताइए। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फोर्टी टू का राइट आंसर बताइए। तो फोर्टी टू का राइट आंसर होगा दोस्तों ये रोलेट एक्ट।
अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। 43, चंपारण सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन शामिल थे? इसका राइट आंसर बताइए। इसका राइट आंसर होगा सी, राजेंद्र प्रसाद और अनुग्रह नारायण सिंह। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, आज़ाद हिंद फौज से संबंधित नहीं है। सॉरी दोस्तों, आज़ाद हिंद फौज से संबंधित नहीं है। ऑप्शन है आपके सामने Gurudayal Singh Dhillon, Shahnawaz Khan, general Mohan Singh, R C Dutt. इसका राइट आंसर बताइए। तो इसका राइट आंसर होगा डी, आर सी दत्त आज़ाद हिंद फौज से संबंधित नहीं है। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, स्वराज पार्टी का स्थापना किस वर्ष की गई थी? स्वराज पार्टी का स्थापना किस वर्ष की गई थी? यह ऑप्शन आपके सामने है, 1919 में, 1920 में, 1922 में, 1923 में। इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा डी, 1923 में। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, कांग्रेस का प्रथम विभाजन 1907 के सूरत अधिवेशन में हुआ था, इसमें दूसरा विभाजन कब हुआ था? इसका राइट आंसर बताइए। क्वेश्चन क्या है दोस्तों? कांग्रेस का प्रथम विभाजन 1907 के सूरत अधिवेशन में हुआ था, तो दूसरा विभाजन कब हुआ था ये बताना है। तो 46 का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? 46 का राइट आंसर बी, मुंबई में 1948। अगला प्रश्न, 1919 का जालियांवाला बाग हत्याकांड के समय सर की उपाधि ब्रिटिश सरकार को किसने लौटा दी? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये कई एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुके हैं, आप इस क्वेश्चन को याद रखें। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों Rabindranath Tagore, C option correct होगा। अगला प्रश्न, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय महात्मा गांधी थे। जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय महात्मा गांधी क्या थे? आपके सामने ऑप्शन है, कांग्रेस कार्य समिति के सदस्य थे, अंग्रेज के सदस्य नहीं थे, अंग्रेज के अध्यक्ष थे, कांग्रेस के महासचिव थे। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बी, अंग्रेज के सदस्य नहीं थे। 48, 49, जालियांवाला बाग के नरसंहार के समय भारत का वायसराय कौन था? चार option, Lord Canning, Lord Ripon, Lord Curzon, Lord Chelmsford. ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार एग्जाम में रिपीट हो चुके हैं दोस्तों। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका राइट आंसर होगा दोस्तों डी, लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे।
अगला प्रश्न, कौन सी पुस्तक जवाहरलाल नेहरू द्वारा लिखी गई है? इसका राइट आंसर दोस्तों बताइए। इसका राइट आंसर होगा डी, इसका राइट आंसर होगा डी, डिस्कवरी ऑफ इंडिया। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। स्वराज पार्टी का स्थापना कब की गई थी? इसका राइट आंसर बताइए। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, यानी Previous year me puche गए हम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही आप लोगों के लिए लाए हैं जो agragami परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा 1923। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। स्वराज पार्टी का स्थापना किसने की थी? देखिए ऊपर हमने क्वेश्चन पढ़ा कि स्वराज पार्टी की स्थापना कब की गई थी और अब क्वेश्चन है कि स्वराज पार्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी। तो इस ऑप्शन है मोतीलाल नेहरू, चितरंजन दास, ए या बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा सी। अगले आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। चौरी चौरा नामक प्रसिद्ध स्थल कहाँ पे है? लखनऊ, गोरखपुर, इलाहाबाद, आगरा। तो इसका राइट आंसर होगा ये गोरखपुर है, जो यूपी में पड़ता है। अगला प्रश्न, who live if India dies किसकी उक्ति है? चौवन का आंसर बताइए। चौवन का सी है, चौवन का सी होगा जवाहरलाल नेहरू। अगले प्रश्न पर चलते हैं। भारत में जब क्रिप्स मिशन आया उस समय भारत का वायसराय कौन था? फोर फिफ्टी फाइव का राइट आंसर होगा सी, लॉर्ड लिनलिथगो थे। अगले प्रश्न पर चलते हैं। गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कितनी बार बने? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ये एक बार। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं दोस्तों। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? ये ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो agragami पेपरों के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाले हैं दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा डी, भगत सिंह। यानी भगत सिंह ने इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। कौन भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल नहीं था? चार option, Mahatma Gandhi, Sardar Patel, Jawaharlal Nehru, B R Ambedkar. आप क्वेश्चन पढ़ने से आपको पता चल जा रहा होगा कि कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं आपके लिए। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों डी, बी आर अंबेडकर भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल नहीं थे। अगला प्रश्न, भारत की आज़ादी के समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था?
जो ऑप्शन चार हैं, Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, J B Kripalani, Sardar Patel. तो 59 का राइट आंसर होगा दोस्तों सी, जे बी कृपलानी। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं दोस्तों, भारत एवं पाकिस्तान के बीच सीमांकन किसने किया था? तो क्वेश्चन नंबर साठ का बताइए। क्वेश्चन साठ का होगा आपका आंसर बी, रेड क्लिफ ने। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं दोस्तों, इंडिया लिबरल फेडरेशन की स्थापना किसने की थी? इसका चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे है दोस्तों, आप इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो सिक्सटी वन का राइट आंसर ये होगा एस एन बनर्जी। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं दोस्तों, दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम था। इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा सी, हरिजन। अगले प्रश्न में पढ़ते हैं। सॉरी दोस्तों, सॉरी दोस्तों, फिर से क्वेश्चन को एक बार देख लेते हैं। दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम क्या था? इसका राइट आंसर होगा बी, इंडियन ओपिनियन था। अगले प्रश्न पर चलते हैं। 1932 में अखिल भारतीय हरिजन संघ के संस्थापक कौन थे? Mahatma Gandhi, B R Ambedkar, Jagjivan Ram, Vinoba Bhave. इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा ए, महात्मा गांधी। अगले प्रश्न पर चलते हैं। कहाँ 21 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को स्वतंत्र भारत की आज़ादी हिंद सरकार की घोषणा की गई थी? तो इसका राइट आंसर होगा सिंगापुर। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो आपका पैंसठ का आंसर होगा बी, चर्चिल। अगले प्रश्न पे चलते हैं। जो प्रश्न सिक्सटी सिक्स है, उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बी, राजेंद्र प्रसाद। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। करो या मरो का मंत्र किसने दिया था? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों डी, महात्मा गांधी। अगले प्रश्न पे चलते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की कराची अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की?
इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा डी वल्लभ भाई पटेल। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं। भारत में साइमन कमीशन के बहिष्कार का मुख्य कारण था। ये चार ऑप्शन है। समय से पूर्व नियुक्ति, सभी सदस्य अंग्रेज थे, सभापति ब्रिटिश लिबरल पार्टी का था, गांधी का असहयोग आंदोलन। इसमें से राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बी ऑप्शन, सभी सदस्य अंग्रेज थे। अगले अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सत्तर, भारत में देव शासन प्रारंभ किया गया। देव शासन किस एक्ट के तहत प्रारंभ किया गया? इसका राइट आंसर बताइए। इसका राइट आंसर होगा सी मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड उन्नीस सौ उन्नीस, ये एक्ट था। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। किस आंदोलन में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई? इसका राइट आंसर होगा डी बारदोली सत्याग्रह। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष में लौटे थे? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा ए उन्नीस सौ पंद्रह। अगले प्रश्न पर चलते हैं। महात्मा गांधी की मृत्यु पर किसने कहा हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? ये चार ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों। पहला ऑप्शन है Mountbatten, Rajendra Prasad, S Radhakrishnan, Jawaharlal Nehru. इसका राइट आंसर बताइए। इसका राइट आंसर होगा डी जवाहरलाल नेहरू। अगले प्रश्न पर चलते हैं। इनकलाब का नारा किसने दिया? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों डी इकबाल। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस मनाया था। सेवेंटी फाइव का आंसर क्या होगा दोस्तों? तो सेवेंटी फाइव का ये आंसर करेक्ट होगा। उन्नीस सौ उनतालीस में, उन्नीस सौ उनतालीस में मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस मनाया था। अगले प्रश्न पर चलते हैं। पाकिस्तान शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? तो चार ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों डी चौधरी रहमत अली। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं दोस्तों। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन किसकी अध्यक्षता में हुआ था?
तो सेवेंटी सेवन का राइट आंसर होगा दोस्तों सी, जवाहरलाल नेहरू। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं दोस्तों। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? जो आपके सामने चार ऑप्शन है, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू, भगत सिंह, राजेंद्र प्रसाद। तो इसका राइट आंसर होगा ए सुभाष चंद्र बोस। अगले प्रश्न पर पढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, 1946 में गठित अंतरिम कैबिनेट की अध्यक्षता किसने की थी? जो आपके सामने चार आंसर है, इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिए। तो प्रश्न 79 का राइट आंसर होगा बी, जवाहरलाल नेहरू। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, हंडर आयोग, सॉरी, हंटर आयोग की नियुक्ति किसने की थी? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा बी, जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद। इसका राइट आंसर डी। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। किसने कहा था, मेरी पीठ पर किया जाने वाला प्रहार ब्रिटिश साम्राज्य के ताबूत में एक की रसीद होगी, एक कील की रसीद होगी? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ए, लाला लाजपत राय। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। 1932 के पूरे समझौते के साथ किसका सीधा संबंध था? तो 82 अर्थात बयासी का राइट आंसर बताइए दोस्तों। बयासी का राइट आंसर होगा डी, भारतीय दलित वर्ग। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। किसने फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई? तो 83 का राइट आंसर होगा दोस्तों सी, सुभाष चंद्र बोस। अगले प्रश्न में पढ़ते हैं दोस्तों। प्रश्न चौरासी, उन्नीस सौ बयालीस के आंदोलन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को किस जेल में कैद की रखा गया था? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। 84 का, 84 का राइट आंसर होगा दोस्तों ए, बांकीपुर जेल। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। जयप्रकाश नारायण किस पार्टी से जुड़े हैं? 85 का राइट आंसर होगा दोस्तों सी। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं दोस्तों। भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? जो ऑप्शन आपके सामने है, 9 अगस्त 1942, 10 अगस्त 1942, 15 अगस्त 1942, 16 अगस्त 1942। तो इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर होगा ए, 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ किया गया था। अगले प्रश्न पर चलते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, गांधी जी ने नमक कानून का उल्लंघन कब किया था?
इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। 87 का राइट आंसर सी होगा, 6 अप्रैल 1930। अगले प्रश्न में बढ़ते हैं हम। इंडिया डिवाइडेड पुस्तक के लेखक थे। 88, 88 का राइट आंसर होगा दोस्तों बी, राजेंद्र प्रसाद। राजेंद्र प्रसाद ने इंडिया डिवाइडेड पुस्तक लिखी थी। अगला प्रश्न, किसने सभी तीनों गोल में सम्मेलन में भाग लिया था? तीनों गोल में सम्मेलन किसने किसने भाग लिया था? 89, 89 का बी, बी राइट होगा दोस्तों, बी आर अंबेडकर। अगला प्रश्न, गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में कितने वर्ष रहे? नब्बे, नाइन्टी, नाइन्टी का राइट आंसर होगा दोस्तों बी। ये आपके लिए जितने भी क्वेश्चन आज हम लाए हैं ये previous year में बार बार पूछे गए हैं, जो agragami ane wale papers के लिए आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होने वाला है दोस्तों। तो बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। 91, 1928 में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? तो 91 का राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो 91 का ए ऑप्शन करेक्ट होगा, मोतीलाल नेहरू। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं दोस्तों। महात्मा गांधी ने भारत में अपना सॉरी दोस्तों, महात्मा गांधी ने भारत में अपना पहला जन भाषण कहाँ दिया था? इसका राइट 92 का राइट आंसर होगा दोस्तों डी, वाराणसी में दिया था। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। किसने सत्याग्रह शब्द को गढ़ा? आपके सामने चार ऑप्शन हैं, हरिलाल गांधी, महात्मा गांधी, रामदास गांधी, मणिलाल गांधी। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बी, महात्मा गांधी। अगले प्रश्न पर पढ़ते हैं दोस्तों 94, 94 दक्षिण अफ्रीका के किस रेलवे स्टेशन पर महात्मा गांधी को ट्रेन से फेंका गया था? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। जोहान्सबर्ग, पीटरमारित्सबर्ग, डरबन, कटोरिया। तो 94 का राइट आंसर होगा दोस्तों बी, पीटरमारित्सबर्ग में। अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं दोस्तों। किसने 1946 के कैबिनेट मिशन को नेतृत्व किया था? चार ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों। 95 का राइट आंसर बताइए।
नाइन्टी फाइव का राइट आंसर सी होगा, सर पैथिक लॉरेंस। अगले प्रश्न में पढ़ते हैं दोस्तों। नाइन्टी सिक्स, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? नाइन्टी सिक्स का राइट आंसर बताइए दोस्तों। नाइन्टी सिक्स का राइट आंसर होगा दोस्तों C, J B Kripalani. J B J B Kripalani पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। अगले प्रश्न में पढ़ते हैं दोस्तों। नाइन्टी सेवन, दांडी मार्च में महात्मा गांधी के साथ कौन था? तो नाइन्टी सेवन का राइट आंसर बताना है दोस्तों हमें। तो नाइन्टी सेवन का राइट आंसर होगा बी, वेब मिलर। अगले प्रश्न पे पढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, किसने अप्रैल 1930 में नमक कानून तोड़ने के लिए तंजौर तट पर एक अभियान संगठित किया था? जिसमें से ऑप्शन आपके सामने है, Chidambaram Pillai, C Rajagopalachari, K Kamaraj, Annie Besant. तो इसका राइट आंसर दोस्तों बताइए। तो इसका right answer ninety B, ninety eight का बी होगा, सी राजगोपालचारी। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। पाकिस्तान की मांग कब की गई थी? यह भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जो आपके previous year में बार बार आप किसी भी SSC, MTS, railway, group D, NTPC किसी भी exam का पेपर यदि आप देने जा रहे हैं तो जो आज जो हम आपके लिए आधुनिक भारत, आधुनिक इतिहास के जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन लाए हैं वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है दोस्तों। जो ये हंड्रेड क्वेश्चन आपके अगले agragami exam के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। तो 99 का राइट आंसर होगा डी, 1940। 1940 में पाकिस्तान की मांग की गई थी। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों, जो आज के सेशन का लास्ट एवं अंतिम क्वेश्चन है, प्रश्न हंड्रेड, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ था? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। इसका राइट अब आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ए, छः अप्रैल उन्नीस सौ तीस। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे ये दो बार लिख लिख दिया गया है, इसके लिए सॉरी, टाइपिंग दो बार हो चुकी है। तो छः अप्रैल उन्नीस सौ तीस होगा। तो इसका राइट आंसर दोस्तों उन्नीस सौ तीस। अगले आगे चलते, सॉरी। तो आज का, आज के सेशन का हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, जो आपके agragami ane wale papers के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाले हैं। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।
लाइक करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें। इससे अच्छे से अच्छी वीडियो हम आपके लिए बना सकें। जो agragami आने वाले जो पेपर हैं, जैसे NTPC, group D, UP police, UPPCL JE, SSC JE, MTS, SSC इत्यादि exam जितने agragami आने वाले पेपर हैं उसके लिए आज के जो हैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। तो आप मेरी वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.